नमस्कार आप सभी का स्वागत है जमो लिंक्स न्यूस में और मैं हूँ विशाल शर्मा पहली क्लास में एड्मिशन के लिए जो नई अजुकेशन पॉलिसी आई थी जिसके तहट छे साल की आईउ होना अनिवारिय थी और जिसके चलते जिसके इंप्लिमेंटेशन के चलते बहुत सारे बच्चों को जो की प्री नर्सरी नर्सरी एलकेडी यूकेजी में थे उन्हें इस वर्ष एड्मिशन से नहीं मिल रही थी पहली कक्षा में क्योंकि वो साड़े पांच साल के थे मगर छे वर्ष की आयू पूरी नहीं हुई थी और उनके माता-पिता लगातार ये मांग कर रहे थे कि बच्चों को इस बार छूट दी जाए तो उनके लिए अच्छी खबर ये है कि फाइनली उनकी ये मांग मान ली गई है और सब्तमबर 30 तक जो बच्चे छे वर्ष के होंगे उनका एड्मिशन इसी सेशन में यानि के 24-25 में पहली कक्षा में हो रही है क्योंकि बहुत सारे बच्चों के सेशन खराब हो रहे थे एक साल जाया हो रहा था और तमाम डिमांट्स को देखते हुए ये निरने लिया गया है कि छे महीने की जो छूट है वो दी जाएगी यानि कि अगले छे महीने तक तारीक आपनोट कर लिजिए 30 पर वन टाइम रिलेक्सेशन जो है वो पहली कक्षा के अडमिशन में दे दी गई है तो तमाम अभी भावकों के लिए जिनके बच्चे प्री नर्सरी में थे लेकिन साड़े पांच साल के थे या छे वर्ष पूरे होने में दो महीना या एक महीना पाकी था और जो अब क्र होंगा कि एक बहुत बड़ी खुश खबरी है कि उनके बच्चों का अब एक वर्ष जाया नहीं होगा और वो अब किसी भी स्कूल में जाकर एडमिशन ले सकते हैं पहली क्लास में अलाकि कुछ स्टेट्स ने ये अपने बलबूते पर रिलेक्सेशन पहले ही दी थी लेकि उपर के हैं लेकिन एस पर दरूल अच्छे वर्ष की आई उनकी नहीं हुई है तो उनको इस सेशन में एडमिशन मिलेगा यानि कि उनकी उनकी जो प्री नर्सरी नर्सरी यालकेजी यूकेजी है और अगर उसमें अब गैप आगे आ रहा था तो वो गैप की समस्या अब सम आप थो चुकी है उन्हें सीदे जो कलास फर्स्ट है अकेडमिक सेशन दोहजार चोबिस पच्छिस का उसमें एडमिशन मिल जाएगा तो एक बड़ी समस्या जो है वो कहीं न कहीं अब हल हुई है और फर्स्ट कलास में आप उन्हें एडमिशन जो है मिलेगा और यानि कि 6 महिने तक इन बच्चों को 6 वर्ष की आयू पूरी करनी है जो की fix date है 30 September 2014 सा तो 30 September 2014 तक जो बच्चे 6 वर्ष के हो रहे हैं यानि कि जो calculate किया जाएगा उनकी age को उसे आगे 30 September 2014 के हिसाब से calculate किया जाएगा और जिन बच्चों की आईउ उस समय छे वर्ष हो रही होगी उन बच्चों को अडवांस में ही पहली क्लास में अड्मिशन मिल जाएगा यह वन टाइम रिलक्सेशन जो है यह उन्हें दिया गया है एज क्राइटेरिया में ताकि वो बच्चे जिनका एक साल खराब हो रहा थ अड्मिशन पहले ही हो चुके थे प्री प्राइमरी में और इस समय जब फर्स प्लास की तरफ पहुंचे तो उनका एज गया बन रहा था कुछ महीनों का और कहीं न कहीं एक जायज दिमांड मिथील लेकिन यह आगे कैरी फॉरवर्ड नहीं होगा अगले वर्ष यह जो रि हो रही है उन बच्चों को जो है वो अब पहली कक्षा में एड्मिशन मिल जाएगा इस प्रकार का प्रोवीजन इस प्रकार का स्पैशल रिलाक्सेशन जो है वो दे दिया गया है तो एक बड़ी राहत है तमाम अभिभावकों के लिए और रेक्टेट अफ स्कूल एजुक